Dear students, welcome back. पहले तो सॉरी कि पिछले वीक में संडे को नहीं ला पाया, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा न्यूज थे नहीं, तो करीब पिछले 10-15 दिनों का कह लीजिए न्यूज़ की कलेक्शन लेकर के आज हम लोग चर्चा करेंगे। मैंने इसका नाम नहीं चेंज किया है, Weekly Current affair 21 नवंबर से 3 दिसंबर। और जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, ये हर Competitive Exam के लिए इंपॉर्टेंट है। So let us begin this series. इससे पहले कि हम लोग क्वेश्चन आंसर के थ्रू समझने की कोशिश करें दुनिया में और इंडिया में क्या घटित हुई है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ये तीन गाइड जो हैं जो किसी भी Competitive Exam के लिए one of the best resources हैं, मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि don't wait कि एग्जामिनेशन जब करीब आ जाएगा तब पढ़ेंगे। इन सब की लिंक मैंने यहाँ पे दी है, इनका नेम यहाँ पे है, ये अमेजन पे है। इसके अलावा एक गाइड जो मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है वो है यूजीसी नेट की गाइड, जो कि इंस्टा मोजो पे है, जिसका लिंक ही मैं सेपरेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा। इसको नॉमिनल कॉस्ट पे अवेलेबल है। मेरी सलाह है कि अभी से इसको प्रैक्टिस कीजिए, आपको काफी आसानी होगी Competitive Exam में। ये वीक तो नहीं, लेकिन 10 दिन कैसा रहा यदि इसको हम देखें तो इंटरनेशनल लेवल पे कैसा दिखता है। इंडिया ने जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी संभाल ली और उसके साथ जो है ब्रीफिंग सेशन भी हुआ, मैंने एक क्वेश्चन बनाया है। इंडोनेशिया से हम लोगों ने एक साल के लिए जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी ली है। इंडिया के लिए बहुत बड़ी बात है। इंडिया के विजन को प्रोजेक्ट करने के लिए वर्ल्ड में जो मोदी जी कहते हैं कि ग्लोबल सोशल गुड इंडिया जो है दे सकता है, उसके लिए क्या इंडिया के प्रयास हैं और खास करके क्या इंडिया यूक्रेन रसिया के वॉर को थोड़ा पैसिफाई करने में एक रोल अदा कर सकता है as a president of G twenty. ये सारी बातें जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी इस एक साल के दौरान। <coughs> सॉरी, नेपाल एंड मलेशिया का जो है जनरल इलेक्शन होता है, साथ में जो है कजाकिस्तान में भी होता है, उसको हम लोग छोड़ देते हैं। हमारा एक तरह से सेंट्रल एशिया नियर अब्रोड कह सकते हैं हम लोग के लिए है बहुत इंपॉर्टेंट। तो तीनों ही कंट्री के बारे में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। जो चाइना में एक अजीब सी प्रोटेस्ट चल रही है, पूरे कंट्री में उथल पथल है, वहां पे आ, लोग जो हैं बोर हो चुके हैं, एक तरह से तंग आ चुके हैं। जो एंटी कोविड रेस्ट्रिक्शंस हैं जो बहुत स्टिफ हैं, उसको लेके वहां काफी प्रोटेस्ट हुए हैं। फीफा की जो वर्ल्ड कप फुटबॉल अभी चल रही है, आपको पता है कतर में, और उस पर पूरी दुनिया की नज़र है। मैं भी देखता हूं मैचेस को। उसमें कुछ शॉकिंग इंसिडेंसेस हुए हैं, हम लोग चर्चा करेंगे, और कुछ शॉकिंग रिजल्ट्स। <clears throat> Results तो खेल के हैं, लेकिन कुछ खेल से इतर हट करके भी जो कुछ घटनाएं हुई हैं।
उस पर रहेगी हमारी नज़र। और इंडोनेशिया में बहुत बड़ा भूकंप आया, वैसे तो अफगानिस्तान में भी आया और कुछ और कंट्रीज में भी, लेकिन इंडोनेशिया में इससे काफ़ी तबाही हुई। एक अच्छी बात जो हुई वो पुतिन के तरफ से थोड़ा बहुत इशारा आ रहा है कि अब वो जो है बातचीत के टेबल पे आना चाहते हैं यूक्रेन के वॉर को लेकर के। इससे कुछ आशा बंधी है कि शायद शांति की कुछ खोज हो पाए। भारत में यदि अपने देश में देखें तो गुजरात इलेक्शन की धूम रही, दिल्ली के एमसीडी इलेक्शन की धूम रही, जो कि बहुत ही अनयूजुअल है कि एक म्यूनिसिपैलिटी के चुनाव को लेकर के इतनी ज़्यादा जो है गहमा गहमी हो। लेकिन चूंकि दिल्ली में भारत सरकार का भी शासन है, देश की राजधानी है, इसीलिए शायद यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इस पे चर्चा हो रही है दिल्ली इलेक्शन पे। आज उसकी जो है वोटिंग है। इसके अलावा आरबीआई ने जो है डिजिटल रूपी, मतलब डिजिटल फॉर्म में रुपीज, ये अलग है यूपीआई या अदर पेमेंट के से तुलना मत कीजिए इसकी। जैसे आपके पॉकेट में दस रुपए का नोट है, उस तरह से आपके पास में डिजिटल दस रुपए का नोट है और वो उसी तरह का लीगल टेंडर है जैसा दस रुपए का है, और उसको कोई उस पर ब्याज भी नहीं मिलेगा। जैसे हम लोगों को घर में यदि हम पैसे रखते हैं तो कोई ब्याज आरबीआई नहीं देता है। तो उस टाइप की व्यवस्था रूपी को एक डिजिटल फॉर्म में, उसकी एक पायलट एक दिसंबर से लॉन्च की गई। इसके अलावा जो है जुडिशियरी और गवर्नमेंट के बीच का जो टसल है वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया। इसमें दो इशू आए। गवर्नमेंट के जो लॉ मिनिस्टर हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, उन्होंने कुछ इस टाइप का बयान दे दिया कि कॉलेजियम सिस्टम जो है जिसमें जजेस रिकमेंड करते हैं जज के अपॉइंटमेंट को, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार नहीं है। उस पे जजेस सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी भ्रुकुटी अपनी तानी, मतलब उसको फ्राउनिंग बोलते हैं ना कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ये लक्ष्मण रेखा है नॉल। और उसी तरीके से कोर्ट ने भी जो है इलेक्शन कमीशन के अपॉइंटमेंट पे काफ़ी तल्ख टिप्पणी की। एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो सुनवाई कर रही है कि कैसे जो है इलेक्शन कमिश्नर जो इंडिया में चुने जाते हैं उनकी जो जो सिस्टम है वो क्या फ्लॉड है, क्या होना चाहिए। तो ये दोनों ही इशू लेकर के जुडिशरी और गवर्नमेंट एक दूसरे के सामने खड़े हुए दिखे। अब आइए कि International Relation के जो कुछ घटनाएं हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उसको देखते हैं। सबसे पहले तो जो मैंने कहा कि फीफा वर्ल्ड कप के दौरान कुछ खेल से हट के इतर घटनाएं हुई। जैसे एक टीम के प्लेयर ने फुटबॉल में वहां चौबीस कितनी बत्तीस टीम भाग लेती हैं फाइनल्स में, ये पूरे चार साल चलते हैं, उसमें पूरी दुनिया में एक सौ साठ सत्तर से भी अधिक देश खेलते हैं और उसमें से बत्तीस देश जो हैं वो वर्ल्ड कप फाइनल में भाग लेते हैं। <clears throat> वो अभी कतर में हो रही है।
20 नवंबर से शुरू हुई है, अभी कुछ दिन और चलेगी। उसमें एक टीम ने अपने ही नेशनल एंथम को गाने से इनकार कर दिया। वो चुपचाप खड़े रहे जब नेशनल एंथम बज रहा था। आप समझ सकते हैं कि ये कितनी बड़ी प्रोटेस्ट थी कि किसी भी देश का जब राष्ट्रीय धुन बज रहा हो तो उसके प्लेयर जो हैं उसको ना गाएं। तो ये जो प्रोटेस्ट हुआ, ये मेरा क्वेश्चन है, ये किस कंट्री के प्लेयर ने, फुटबॉल प्लेयर ने किया? क्या मोरक्को, कैमरून, ईरान या सऊदी अरेबिया? तो ये करने वाले जो हैं ईरान के प्लेयर थे। और इन्होंने ऐसा क्यों किया? जब उनके कैप्टन से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि महसा अमीनी के डेथ के बाद जो वहां एंटी हिजाब प्रोटेस्ट चल रहा है उन और उसको गवर्नमेंट जिस तरह से दमन कर रही है, तो वो हमारा जो एक डेमोक्रेटिक राइट है प्रोटेस्ट करने का, उसको कुचल रही है, तो हम अपने लोगों के साथ खड़े हैं, सरकार के साथ नहीं। ये प्रोटेस्ट है। इससे पूरी दुनिया में जो है खेल के दौरान जो राजनीतिक प्रोटेस्ट होते हैं उस पर बहस फिर से शुरू हो गई। मैंने यहां पे कुछ बहुत फेमस जो प्रोटेस्ट अभी तक दुनिया में हुए हैं उसका एक लेखा जोखा दिया है आपके लिए। आपको शायद पता हो मोहम्मद अली जो हैं, उनका नाम तो कैसियस क्ले था, लेकिन उन्होंने इस्लाम अपना लिया था। वो एक अफ्रीकन मूल के अमेरिकन नागरिक थे, बहुत फेमस बॉक्सिंग प्लेयर। उन्होंने 1967 में वियतनाम वॉर में अमेरिका के सभी युवकों को भर्ती किया जा रहा था, जैसे अभी रसिया ने किया, उसमें उन्होंने शामिल होने से पब्लिकली इनकार कर दिया था और उनको पांच साल की जेल हुई थी। फॉर्चुनेटली बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उस जजमेंट को बदल दिया, क्योंकि वियतनाम वार बहुत अनपॉपुलर हो रहा था, तो वो बच गए जेल जाने से। तो ये पहला एक प्रोटेस्ट था, राजनीतिक प्रोटेस्ट, जो मोहम्मद अली ने किया था। उन्होंने कहा था कि वॉर किसी भी फॉर्म में हो, मैं उसको निगेट करता हूं, मैं अमेरिका के इस डिसीजन के खिलाफ हूं कि वो वियतनाम में वॉर लड़ रहे हैं, मैं क्यों मारूं उन निर्दोष वियतनामीज को जिनसे मेरी कोई दुश्मनी नहीं। अगस्त 14 2016 को यहां पे आप ये फोटो देख सकते हैं, कोलिन कैपरनिक जो कि एक फेमस यूएस फुटबॉल प्लेयर है। अब यहाँ फुटबॉल को आप जो है, जो हम लोग जिसको फुटबॉल समझते हैं मत समझिए। अमेरिका में यदि आप जाके बोलेंगे फुटबॉल, तो वहां पे एक अलग टाइप की फुटबॉल होती है, जो रग्बी जैसी बॉल होती है, उसको फुटबॉल कहते हैं। और जिसको हम लोग पूरी दुनिया फुटबॉल कहते हैं उसको अमेरिका में सॉकर कहा जाता है। तो फुटबॉल प्लेयर थे ये, जिन्होंने कि एक मैच के दौरान, एनएफएल वहां पे एक लीग है, नेशनल फुटबॉल लीग, उसके मैच के दौरान उन्होंने ये पोस्चर दिया, ये पोस्चर।
ये मतलब इसको कहते हैं टेकिंग ऑन द नी, मतलब कि आप अपने घुटनों पे झुक जाते हैं। और ये प्रोटेस्ट का जो एक तरीका है, किसी भी तरह के प्रोटेस्ट के लिए यदि आप ऐसा करते हैं पब्लिकली, आप अपने घुटनों पे झुक जाते हैं, तो इसको टेकिंग ए नी बोलते हैं। और ये प्रोटेस्ट उन्होंने किया था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जो यूएसए में होता है ब्लैक के अगेंस्ट में, उसके, उसको लेके इस पे काफी बवेला मचा था। इन सबसे भी ज्यादा जो फेमस हुआ था वो 1968 का ओलंपिक था, जहां पे कि वहां नेशनल एंथम बज रहा था उस समय में अमेरिका का। और उस समय में अमेरिका के दो प्लेयर आप देखिए, दोनों ब्लैक हैं, दोनों अफ्रीकन मूल के हैं, और वो फर्स्ट और सेकेंड हैं, फर्स्ट और थर्ड हैं, सेकेंड जो है कोई दूसरे कंट्री का है। और इनफैक्ट उन, उन्होंने भी साथ दिया था जो थर्ड भी थे, सेकेंड भी थे। और इन लोगों ने मुट्ठी भींच रखी है जिसको कि ब्लैक पावर सैल्यूट का सिंबल है। और ये सिंबल है कि ब्लैक को जो है व्हाइट के साथ राइट्स मिलने चाहिए, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन नहीं होने चाहिए। <clears throat> ये सिंबल वहां बहुत फेमस है। अभी भी जब ब्लैक लाइफ मैटर हुआ था तो ये सिंबल लहराया जाता था अमेरिका में। तो ये दोनों प्लेयर ने नेशनल एंथम गाने के बजाय अपने मुट्ठी को लहराया और अपने सर को नीचे किया। इस पे बहुत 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 इस पे भी जो है हंगामा हुआ था अमेरिका में, काफी इनको काफी कुछ झेलना भी पड़ा होगा। ये सारे प्रोटेस्ट क्या साबित करते हैं कि एक सीमा पे आके खेल राजनीति से घुल मिल जाता है, राजनीति को अलग नहीं रखा जा सकता है। और एक राजनीतिक मैसेज देने के लिए जब प्लेयर आगे आते हैं तो उसकी दो खेमे में लोग बढ़ जाते हैं। एक उनकी बड़ाई करते हैं, उनकी हिम्मत की दाद देते हैं, जैसे अभी ईरान के प्लेयर ने किया, और एक कहते हैं कि ये गलत है कि राजनीति को खेल से अलग रखना चाहिए। आप किसी भी तरफ से डिबेट कर सकते हैं। अब आइए नेपाल के जनरल इलेक्शन पे चलते हैं, जिसकी कि मैंने चर्चा की थी पिछले वीडियो में। अभी उसके रिजल्ट लगभग आ गए हैं, अभी पूरी तरीके से स्पष्ट नहीं है, लेकिन मैं पूछ रहा हूं कि for its federal parliamentary election Nepal किस टाइप का इलेक्टोरल सिस्टम अपनाता है। वहां पे जैसे अपने यहाँ पार्लियामेंट की इलेक्शन होती है उसी तरीके से होती है। <clears throat> हम लोग अपने यहाँ एफपीटीपी अपनाते हैं, फर्स्ट पास द पोस्ट. तो लेकिन नेपाल जो है ये मिक्स सिस्टम अपनाता है। कुछ सीट जो हैं वो एफपीटीपी से भरे जाते हैं जैसे हमारे यहाँ, और बाकी सीट जो है लगभग 110 के आसपास वो पार्टी लिस्ट सिस्टम जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का होता है, जिसमें कि आपको एक ऐसा बैलेट मिलता है उस पर केवल पार्टी के नाम लिखे होते हैं और आपको पार्टी को टिक मारना होता है या बटन दबाना होता है। बाकी उसके कैंडिडेट जो है जब पार्टी जितनी सीट जीतेगी तो अपने कैंडिडेट को नॉमिनेट कर देंगे। इसको पार्टी लिस्ट सिस्टम कहते हैं। तो एफपीटीपी से भी होता है और पार्टी लिस्ट सिस्टम, तो इसलिए सही आंसर है बोथ ए एंड बी। अब मेरा दूसरा क्वेश्चन है कि इस जो अभी जो इलेक्शन हुआ है उसमें कौन सी पार्टी या कोलिशन जो है वो जीती है।
देखिए वहाँ पूरी तरीके से तो कोई नहीं जीत पाई, लेकिन जो नेपाली कांग्रेस लेड कोलिशन है वही आगे है और वही फिर से सरकार अभी भी उन्हीं की है और फिर से वो सरकार जो है बनाएगी। ये जो जेंटलमैन है नेपाली कांग्रेस के हैं और अभी वहां के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है who is PM of Nepal, और इन्हीं के पीएम ऑफ नेपाल रहने की भी आशा आगे भी है और इनका नाम है शेर बहादुर देवबा। तो चूंकि अभी जो इलेक्शन हुआ है उसमें इनकी कोलिशन आगे है। तो यहाँ पे हम लोग जो है मलेशिया के इलेक्शन की चर्चा कर रहे हैं और मेरा पहला क्वेश्चन है कि who is the new PM of Malaysia. देखिए मलेशिया में भी जो है वो लगभग नेपाल के साथ ही जो है वहाँ पार्लियामेंट्री इलेक्शन हुई और वहाँ पे भी इंडिया के जैसे ही जो है वो पार्लियामेंट्री रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, जहाँ पे कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो हेड ऑफ गवर्नमेंट होता है, वही हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव होता है। तो वहां पे जो है एक बहुत भारी उलटफेर हुआ, जो अभी वहां पे प्राइम मिनिस्टर थे उनकी पार्टी बुरी तरीके से हार गई। तो my question is who is the new PM of Malaysia, और वो है अनवर इब्राहिम। उनकी जो कोलिशन थी पीएच कोलिशन कहते हैं, आप यहाँ पूरा नाम पढ़ सकते हैं, उन्होंने पूर्ण बहुमत तो नहीं प्राप्त किया लेकिन इतना कि वो सरकार बना सके। और जो अभी के प्राइम मिनिस्टर हैं वो आप इनका नाम पढ़ सकते हैं मोहिउद्दीन यासीन, उनकी पार्टी पीएन जो है वो हार गई। मतलब सॉरी मैं गलत बोल रहा हूं, जो फॉर्मर प्राइम, प्राइम मिनिस्टर थे मोहिउद्दीन यासीन वो हार गए, लेकिन जो अभी के जो प्राइम मिनिस्टर थे मुझे लगता है शायद <clears throat> Sabri याकोब थे, देख लीजिएगा, उनकी पार्टी तो बहुत बुरी तरीके से हार गई। मैं यहां पे पूछ रहा हूं कि मलेशिया की जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो कैसी है, हम लोग को जानना चाहिए जितने कंट्री में इलेक्शन होता है कि उसके पॉलिटिकल सिस्टम कैसा है, क्या वो मोनार्की है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम है या सेमी प्रेसिडेंशियल है। तो इसकी जो पॉलिटी है वो ये नहीं है, यूनिटरी नहीं है, ये भी नहीं सही है। इसका है फेडरल है, डेमोक्रेटिक है, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेटिक है और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है। मतलब यहाँ पे है क्या कि एक राजा है और वो जो है, लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशनल है और वो प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं जो कि पार्लियामेंट्री पार्टी में जीत करके आते हैं, और ये फेडरल है। यहाँ एक और थर्ड कंट्री है जिसमें कि इलेक्शन हुआ जिसको हम लोग लगभग भूल जाते हैं, जबकि हम लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पांच जो सेंट्रल एशियन कंट्री हैं, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये जितने भी हैं, वहाँ कजाकिस्तान सबसे बड़ा है, उसके पास बहुत तेल है, बहुत गेहूँ होती है, तो वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ उसमें कौन जीते ये मैं पूछ रहा हूँ, और वहाँ जो जीते हैं वो ये हैं कासम जोमाट तोकायेव। और ये वहाँ पे आ, बहुत ही मतलब अभी भी प्रेसिडेंट थे और फिर से जो है एक लैंडस्लाइड विक्ट्री उनको मिली है। मैं दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि इनकी जो पॉलिटिकल सिस्टम वो कैसी है। तो इनकी जो पॉलिटिकल सिस्टम है ये पहले तो यूनिटरी है और प्रेसिडेंशियल है। तो यूनिटरी रिप्रेजेंटेटिव प्रेसिडेंशियल सिस्टम है कजाकिस्तान में। यहाँ पे मैं आपको ये मैप इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि देखिए इंडिया के रेस्पेक्ट में हमें पता होना चाहिए कंट्री कहाँ है। आपको बहुत सारे एग्जाम में इससे हेल्प होगा। सबसे दूर यदि देखें तो कजाकिस्तान है जहाँ अभी इलेक्शन हुई, और सबसे नजदीक यदि हमारे बिल्कुल मतलब हमारे सर के ऊपर में है तजाकिस्तान, और उससे सटा हुआ किर्गिस्तान है, उज्बेकिस्तान है जिसमें ताशकंद है जहाँ पे कि ताशकंद समझौता हुआ था पाकिस्तान के साथ, और तुर्कमेनिस्तान है, तुर्किस्तान जिसको कहते हैं। तो ये पाँच कंट्री जो है अफगानिस्तान से देखिए सटा हुआ है, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको सलाह दूँगा कि इन पाँचों कंट्री की राजधानी और उनके प्रेसिडेंट का नाम ये सब जरूर आप जान लीजिए, उसके पॉलिटिकल सिस्टम को भी जान लीजिए। ये पाँचों पहले यूएसएसआर के रिपब्लिक होते थे, बाद में जब यूएसएसआर का विघटन हुआ तो ये जो है अलग अलग कंट्री बन गए। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे तेल और गैस बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे वीट भी बहुत ज़्यादा होती है। ये स्टेप लैंड है, एशिया का जो है स्टेप ग्रास लैंड है। इसके अलावा इसकी जो ज्योग्राफी है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा जो आ, सी है जिसको कि आप कहते हैं इंटरनल लेक जैसा, वो कैस्पियन सी यहाँ पे है, अरल सी भी यहाँ पे है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये दो नदी जो बहती है, अमू दरिया और सू दरिया, ये भी काफी एग्जाम में पूछा जाता है। अब यहाँ पे एक बहुत ही क्यूरियस लेकिन बहुत अच्छा गुड न्यूज यहाँ पे है कि एक कंट्री ने ये डिसाइड किया कि वोटिंग एज को अब 18 साल से घटा के 16 साल कर दिया जाए। ये आपको भी सुन के लग रहा होगा काफी कम एज है। तो वो कंट्री कौन है मैं पूछ रहा हूँ, और वो कंट्री है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड में एक लेडी प्राइम मिनिस्टर हैं जेसिया आर्डन, नाम देख लीजिएगा, <clears throat> काफी प्रोग्रेसिव मानी जाती है। उन्होंने भी डिसाइड किया, अभी पूरी तरह से लागू नहीं हुआ है लेकिन वहाँ पे ये डिसीजन इन प्रिंसिपल ले लिया गया है।
अगेन मैं जो है एक प्रोटेस्ट से नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने बनाया है कि अभी जो फीफा वर्ल्ड कप चल रहा है उसमें एक और प्रोटेस्ट की काफी गूंज रही और वो रही ये आर्म बैंड पहनने की। आप ये देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है वन लव और लव का निशान है। ये फुटबॉल प्लेयर जो है अपने आर्म पे बांधते हैं। तो ये किससे रिलेटेड है, क्यों बांध रहे हैं? ये ऐसा है कि कतर में जो गे मैरिज है या सेम सेक्स मैरिज है उस पर बैन है। इसके अलावा वहां जो एलजीबीटी कम्युनिटी होती है, मतलब जो अलग हट करके थर्ड सेक्स होते हैं, उनको काफी सारे वहां रेस्ट्रिक्शन है, सेम राइट्स नहीं है। इसको लेके जब वहां पे वर्ल्ड कप हो रहा है तो बहुत सारे कंट्री, खास करके जो लिबरल कंट्री हैं यूरोप के और अमेरिका के, वो इसको अच्छा नहीं मानते हुए प्रोटेस्ट करते हैं। और कतर की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो बड़ी पेशोपेश में है कि इन फॉरेन लोग जो इसको प्रोटेस्ट कर रहे हैं उसको कैसे हैंडल करें, अदरवाइज तो वहां आपको पता है काफी स्ट्रिक्ट होते हैं, लेकिन अभी दुनिया भर की कैमरा वहां लगी हुई है तो वो परेशानी में है। <clears throat> तो यही क्वेश्चन है कि what is this one love arm band जो है ये क्या है? तो ये arm band worn by football player to protest against the ban on the same sex marriage in Qatar. Next question मैंने पाकिस्तान से लिया है। ये जेंटलमैन जो आप देख रहे हैं सेना के ड्रेस में दिख भी रहे हैं आपको, इनका नाम है असीम मुनीर अहमद और ये मिस्टर बाजवा के जगह पे जो है वो नए आर्मी जनरल पाकिस्तान के बनाए गए हैं। इससे पहले वो वहां जो इंटर सर्विस इंटेलिजेंस है उसके चीफ रह चुके हैं। तो इनको अब काफी नाम इनका हम लोग सुनेंगे इंडिया में। Which is the, ये वर्ल्ड होगा, सॉरी ठीक है, which is the word of the year chosen by the Merriam Webster. पिछली बार हम लोगों ने देखा था कैम्ब्रिज डिक्शनरी में होमर नाम का वर्ड था, आपको याद होगा। इस बार हम लोग मेरियम वेबस्टर जो यूएस की डिक्शनरी सबसे फेमस है, उसने जिस वर्ड को 2022 का वर्ड ऑफ द ईयर 22 कर लीजिए चुना है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है गैस लाइटिंग। और गैस लाइटिंग क्या होती है आप इसको पूरा पढ़ लीजिएगा। ये एक तरीके से साइकोलॉजिकल मैनिपुलेशन है। एक ग्रुप दूसरे ग्रुप पे कर सकता है, जैसे मैं हमेशा कहता हूं जिसको हेजेमनी कहते हैं, जैसे ब्राह्मण्स ने जो है इंडियन कास्ट सिस्टम में दलितों के लिए किया, या हजारों सालों से मर्द जो है औरतों पे करते हैं, हस्बैंड जो है वाइफ पे करते हैं। मतलब आप सामने वाले को ऐसा साइकोलॉजिकली उनको मैनिपुलेट कर दे कि उनको लगे कि वो हर मायने में आपसे कमतर हैं, अपने ऊपर ही उनका विश्वास खत्म होता चला जाए और एक तरह से आपके वो वश में हो जाए, गैस लाइटिंग।
अब आइए 2022 फीफा में जो कुछ शॉकिंग जो स्पोर्टिंग रिजल्ट हुए हैं उस पर थोड़ी नजर डालते हैं। हो सकता है एग्जामिनेशन के लिए इतना इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन जरूर हम लोग को जानना चाहिए। एक है कि कौन सी अफ्रीकन कंट्री जो है वो पहली कंट्री बनी अफ्रीका की जिसने ब्राजील को फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल में हरा दिया। अब देखिए ब्राजील जो है फुटबॉल की दुनिया का बेताज बादशाह है, उसी तरह जैसे यूएसए जो है दुनिया का है, उसको जो है कैमरून ने हरा दिया। इस मैच को मैंने लाइव देखा था, केवल एक गोल हुई और वो कैमरी, कैमरून ने किया उसको। इसके अलावा कुछ और शॉकिंग वर्ल्ड कप रिजल्ट हुए। सऊदी अरबिया जो कि उतनी मजबूत टीम नहीं मानी जाती है वर्ल्ड कप में, उसने अर्जेंटीना जो एक तरह समझिए सेकेंड सुपर पावर है आफ्टर ब्राजील, यदि कह लीजिए इसको दुनिया का जर्मनी आप अभी समझ सकते हैं या चाइना समझ सकते हैं, उसको जो है सऊदी अरेबिया ने हरा दिया। इससे जो है देखिए सऊदी अरेबिया में क्या खुशी का माहौल हुआ, लोग वहां पे इस तरह जश्न मनाते हैं, कार में, कार के मतलब ऊपर खड़े हो जाते हैं या कार के दरवाजे खोल के और झंडा लहराते हैं, खूब शोर मचाते हैं। तो उसके सड़कों पे, रियाद के सड़कों पे लोग इस तरह से खुशी मना रहे हैं। वहां पे नेशनल हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया गया एक दिन का, सारे एग्जाम ऑफिस सब जो है बंद कर दिए गए। जापान ने तो एक नहीं दो कमाल किया। जापान ने लगातार पहले तो जर्मनी को हराया और फिर स्पेन को हराया। ये ऐसी कमाल की बात रही जिसने कभी किसी ने सोचा नहीं था। और इससे ये हुआ कि जर्मनी बेचारा का बोरिया बिस्तर जो है फर्स्ट राउंड के बाद ही गायब हो गया, उसको घर वापस लौटना पड़ा। जर्मनी जो है बहुत बड़ा सुपर पावर है फुटबॉल का, और स्पेन भी उतना ही। तो दोनों को जापान ने हराया, जिसको बहुत इन, इनके मुकाबले में कमजोर टीम मानी जाती रही है। इसके अलावा अफ्रीका की एक और टीम मोरक्को ने बेल्जियम, जो कि फीफा के वर्ल्ड रैंकिंग में सेकेंड नंबर की टीम है, उसको हरा दिया। इससे बेल्जियम में जो है राइट्स हो गए। देखिए किस तरह से आगजनी हो रही, क्योंकि वहां के जो लोग हैं इसको पचा नहीं पाए। और जर्मनी और बेल्जियम दोनों ही जो है फर्स्ट राउंड से बाहर हो गए। ये सब उलटफेर जो है उसने इस वर्ल्ड कप को बहुत ही इंटरेस्टिंग बना दिया है। Who is Pedro Castillo? देखिए हम लोग साउथ अमेरिका कंट्री के बारे में ज्यादा ना तो पढ़ते हैं ना समझने की कोशिश करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है कुछ कंट्री वहां, सभी, सभी कंट्री। पेरू वहां की एक कंट्री है और पेरू से इंडिया का बहुत गहरा नाता है, ज्योग्राफिकल नाता है, याद रखिएगा। साउथ अमेरिका में पेरू समझ लीजिए कि यहाँ मैप मुझे देना चाहिए था, यदि किस टाइप की कंट्री है, मेरी मैपिंग बहुत कमजोर है, मतलब एकदम लंबा सा पूंछ जैसा है ना साउथ अमेरिका, तो यहाँ पे ऐसे चिली है, तो इसके ऊपर जो है पेरू है नॉर्थ में। तो पेरू जो है इसका इंडिया से नाता क्या है कि यहाँ पे एक ठंडा और गर्म जो है पानी, समुद्री ओशन करंट बोलते हैं, वो बहती है। मैंने आपको बताया है ला नीना और अल नीना, वो पेरू के ही कोस्ट पे बहती है। तो जब यहाँ पे ला नीना बहती है, मतलब ठंडे पानी का करंट, तो तो, तो इंडिया में बारिश जो है इफेक्टेड होती है। इस तरह जब गर्म पानी का जब धार यहाँ पे होने लगता है, अल नीनो कहते हैं, तो इंडिया में जो है मानसून कमजोर पड़ जाती है और ला नीना होने से स्ट्रांग होती है। तो पेरू से हमारा इस तरह का नाता है, हजारों किलोमीटर दूर पेरू, लेकिन हमारे मानसून को अफेक्ट करता है। उस पेरू कंट्री में जो अभी प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है पेड्रो कैस्टिलो। पेड्रो कैस्टिलो क्यों न्यूज में आए, ये देखिए, इसके चलते न्यूज में आए कि इस कंट्री के प्रेसिडेंट ने 16 महीने में 5 प्राइम मिनिस्टर बदल दिए। बड़ी उथल पुथल है, तो इसीलिए मैंने इसको न्यूज में लिया है। इसके अलावा पेरू की जो, जो पॉलिटी है, पॉलिटिकल सिस्टम है, वो भी इंटरेस्टिंग जानना है। वो यूनिटरी है, सेमी प्रेसिडेंशियल है और रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेटिक है। सेमी प्रेसिडेंशियल बड़ी ही मजेदार एक व्यवस्था है जो श्रीलंका में भी है, फ्रांस में भी है, जहां पे कि प्रेसिडेंट भी रियल एग्जीक्यूटिव पावर होल्ड करता है, जैसे इंडिया में नहीं करता, प्राइम मिनिस्ट्रियल सिस्टम में नहीं करता, प्रेसिडेंट नाम मात्र का एग्जीक्यूटिव होता है, रियल सत्ता जो है प्राइम मिनिस्टर के हाथों में होती है। जबकि सेमी प्रेसिडेंशियल में प्रेसिडेंट के हाथ में भी होती है और प्राइम मिनिस्टर के भी हाथ में, दोनों मिल के करते हैं शासन। और प्रेसिडेंट ऊपर होता है प्राइम मिनिस्टर से, क्योंकि अपॉइंट प्राइम मिनिस्टर को प्रेसिडेंट ही करता है। और प्राइम मिनिस्टर जो है हेड ऑफ द गवर्नमेंट होता है और president head of the state. और प्राइम मिनिस्टर वो होता है जो नॉर्मली प्राइम मिनिस्ट्रियल फॉर्म में होता है, जो कि पार्लियामेंट्री चुनाव में जिसकी पार्टी विजयी होती है। लेकिन प्रेसिडेंट जो है वो भी डायरेक्टली चुना जाता है, वो इंडिया जैसा नहीं होता कि उसको एमपी चुनते हैं। इसको semi presidential representative democratic system कहते हैं जो पेरू ने अपनाया है। तो इस ये बातें जान लेनी चाहिए हम लोगों को। मैं डेज के बारे में हमेशा देता हूं जो उस वीक में फॉल करती है। इस वीक में है कि इंटरनेशनल डे जो एबोलिशन ऑफ स्लेवरी कब ऑब्जर्व किया जाता है, तो ये दिसंबर 2 को किया जाता है। इसके बारे में मैंने यहाँ दिया है, पढ़ लीजिएगा। एक इंटरेस्टिंग न्यूज आई कि डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स को रीनेम करने का फैसला लिया है। शायद मंकी से जुड़ा हुआ है तो कुछ रेशियलिज्म समझ में आता है या जो भी है। तो इसका नया नाम क्या देने जा रहे हैं वो मैंने पूछा, इसका नया नाम है एम पॉक्स।
एमपॉक्स है या मोपॉक्स है, पढ़ लीजिएगा, मोपॉक्स या एमपॉक्स, मैं थोड़ा आप कंफ्यूज करूं, चेक कर लीजिएगा, लेकिन इसका नया नाम देने जा रहे हैं, शायद एमपॉक्स। ये एक इंटरेस्टिंग न्यूज आई कि एक सर्वे में, ऐसे सर्वे होते रहते हैं, सबसे जो महँगी सिटी रहने के लिए दुनिया में कौन सी है 2022 में। ये सभी शहर जो हैं बहुत महँगे, आपको समझ में आते होंगे इसको छोड़ करके। और जो सबसे महँगी शहर डिक्लेयर किया गया न्यूयॉर्क सिटी है। वैसे आपको आश्चर्य होगा जान के कि तेल अबीब जो है it was the costliest city in 2021। यहाँ पे एक जो ये न्यूज बहुत ही क्यूरियस न्यूज हुई, बहुत अजीब टाइप की। चाइना आपको पता है यूएसए से वर्चस्व चल रहा है, उनका एक जॉस्टलिंग चल रही है, टसल चल रहा है इंडियन ओशन रीजन में या इंडो पैसिफिक में। उन्होंने जो है आईपीएफ बनाया, क्वाड बनाया यूएसए ने, तो इसने आरसीईपी बनाया। अभी इसने क्या किया कि जितने इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के मेंबर हैं उन सबको बुला करके एक फोरम बनाने की कोशिश चाइना ने की। इसके बारे में आप पूरा पढ़ लीजिएगा। इसका नाम उस, उसने दिया Indian Ocean Region Forum on Development and Cooperation. उसमें उसने करीब आप देख सकते हैं कितने कंट्री को बुला लिया उसने, करीब 15-16 कंट्री को उसने इनवाइट किया। मेरा क्वेश्चन ये है कि ये किस शहर में आयोजित किया गया, और इसका सही जवाब है कुनमिंग, चाइना। अब इस पे एक जो है डिप्लोमेटिक वॉर टाइप की शुरू हो गई। इंडिया ने इसमें जाने से बिल्कुल रिफ्यूज किया, इंडिया को बुलाया भी नहीं गया था। इसके अलावा मालदीव और ऑस्ट्रेलिया, उन्होंने मना किया कि हम लोग इसमें नहीं गए हैं। चाइना ने एक तरह से स्टेटमेंट दिया था कि ये भी कंट्री भाग ले रहे हैं, जबकि उनके ऑफिशियल बयान आए कि उन्होंने भाग नहीं लिया। तो ये पूरा जो कॉन जो फोरम था, जो ये कॉन्फ्रेंस था, वो एक विवादों के घेरे में आ गया। अब आइए इंडिया के न्यूज को देखते हैं। पिछली बार से मैंने जो है कुछ जो बुक्स उस वीक में रिलीज होते हैं, कुछ फेमस बुक, उसको मैंने लेने की कोशिश की है। इस वीक में मुझे लगा चूंकि आप लोग सभी जुड़े हुए हैं यूनिवर्सिटी से, एकेडमिक से, और आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ने को भी एस्पायर करते हैं, तो एक क्यूरियस टाइटल की बुक आई, Delhi University celebrating 100 glorious years. आप यहाँ देख सकते हैं इस किताब के मुख्य पृष्ठ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग है, नॉर्थ कैंपस का, और इसको लिखने वाले ऑथर का नाम भी यहाँ पे है, यदि आप गौर से देखें, और वो है हरदीप सिंह पुरी। हरदीप सिंह पुरी जो हैं वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के ही प्रोडक्ट भी हैं, शायद सेंट स्टीफेंस कॉलेज के, और वो अभी केंद्र सरकार में मंत्री भी हैं।
मैं हर वीक में कुछ न कुछ फुल फॉर्म देता हूं जो कि हर जीके और एग्जाम में पूछी जाती है। इसमें मैं दे रहा हूं एनसीएलटी, जो बहुत फेमस एक रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशन है। इसका पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल। मतलब जो कंपनीज एक्ट है इंडिया में 1956 है, फिर 2013 में इसको अमेंड किया गया, उसके तहत ही सारी कंपनी रजिस्टर होती हैं और इंडिया में चलती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ है। उस लॉ में यदि कोई <clears throat> उसके तहत कोई इंफ्रिंजमेंट होती है, कोई कंपनी उस लॉ को ब्रेक करती है, तो उसको देखने के लिए जो एक स्पेशल ट्रिब्यूनल है उसका नाम है एनसीएलटी। और उस ट्रिब्यूनल के अगेंस्ट में यदि किसी कंपनी को गुहार लगानी है तो <clears throat> कंपनी लॉ अपीलेट ट्रिब्यूनल भी बनाई गई है, एनसी लैट बनाई गई है। इसके अलावा ये भी उससे जुड़ी हुई एक नई जो है कोड बनी है, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड। अब देखिए, कंपनीज को तो आना है तो उनको जाना है, मतलब कंपनी बंद भी हो सकती है। ऐसा नहीं कि आपने एक कंपनी खोल लिया तो जीवन भर उस कंपनी को चलाने की जिम्मेदारी आपकी है। इसको एग्जिट ऑप्शन कहते हैं और बिजनेस में यह बहुत जरूरी है कि एग्जिट ऑप्शन हो, क्योंकि बिजनेस में फेल करने का भी अधिकार है। आपने कोई वेंचर ओपन किया, नहीं चल पाया, आपने उसको इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया, दिवालिया, और आप निकल गए। <clears throat> तो ये कोड जो है इंडिया में जो नई बनी है उसको आईबीसी कोड कहते हैं। वैसे इस पे पूरी बहस हो सकती है कि इस कोड का क्या मिसयूज किया जाता है कंपनी को दिवालिया घोषित करने के लिए और फाइनेंशियल लायबिलिटी से बचने के लिए, क्योंकि एक बार कंपनी यदि दिवालिया घोषित हो जाती है तो फिर उसकी कोई देनदारी किसी पे नहीं रहती। मतलब मान लीजिए आपने कंपनी को एक हजार रुपये दिए थे लोन और वो कंपनी दिवालिया घोषित हो गई इस कोड के अनुसार, तो आपका एक हजार रुपये डूब गया। ये एक बहुत गुड न्यूज है। इस एथलीट को आप देख लीजिए, अब तो ये मैच्योर्ड लेडी हो गई हैं, लेकिन अपने हे डेज में एटीज में इनकी ये फोटो है और इनको बनाया गया है अभी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का प्रेसिडेंट, जो बहुत अच्छी बात है। और इनका नाम है पीटी उषा। बहुत ही बड़ी एथलीट इंडिया की रही हैं। इन्होंने इन्यूमरेबल एशियन मेडल गोल्ड जीता था और लॉस एंजल्स में जो 1984 में ओलंपिक हुई थी उसमें शायद 400 मीटर मुझे लगता है कि दौड़ में मतलब सेकंड के सौवें हिस्से से चूक गई थी ब्रॉन्ज मेडल लेने से।
यहां मैं पूछ रहा हूं एशिया के लार्जेस्ट स्लम के बारे में। ये कोई अच्छा सीन तो नहीं है, ये एक स्लम है। स्लम मतलब झुग्गी झोपड़पट्टी। एशिया की सबसे बड़ी झुग्गी झोपड़पट्टी जो है वो मुंबई के स्टोमिक में है, पेट में है, और उस पर कितनी ही किताबें लिखी गई हैं, कितनी ही बातें हुई है। वहां फेमस चौल होता है, मुंबई का चौल आपने पिक्चर में देखा होगा, कथा एंड मेनी अदर पिक्चर में, जिसमें इस टाइप के घर हर फ्लोर पे ऐसे ऐसे कमरे सीधे ट्रेन के डब्बे के जैसे रहते हैं और बीच में आंगन जैसा रहता है। <clears throat> वास्तव पिक्चर में आप देख सकते हैं, मेनी मेनी अदर में। तो वो धारावी है। अब धारावी जो है ये क्यों न्यूज में आ गया इसके चलते, क्योंकि अभी अदानी ग्रुप को जो है धारावी के रीडेवलपमेंट के लिए 5000 करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट मिला है गवर्नमेंट से, और यदि ये रीडेवलप होगा तो शायद यहाँ पे शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बनेंगे, बहुत बड़े बड़े मॉल बनेंगे और अच्छा ब्यूटिफिकेशन होगा। और जो ये जितने लोग यहाँ रह रहे हैं उनको ये प्लान है कि उनको अल्टरनेट लैंड दे करके बसाया जाएगा। Let us see. यहां पे मैं उस जेंटलमैन के बारे में पूछ रहा हूं जिसने कि एक कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी उनके अपॉइंटमेंट ने between judiciary and government of India, जो मैंने बताया। Who is Arun Goyal, मैं पूछ रहा हूं। ये जेंटलमैन है अरुण गोयल और ये हैं newly appointed election commission of India. यहां पे इससे पहले कि हम लोग और डिस्कस करें, आप जान लीजिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो अभी तीन मेंबर बॉडी है, एक दो तीन। एक उसमें चीफ इलेक्शन कमीशन कमिश्नर होते हैं जो चेयरपर्सन भी होते हैं, वो अभी श्री राजीव कुमार हैं। देन दो इलेक्शन कमिश्नर हैं, पहले हैं अनूप चंद्र पांडे और दूसरे हैं ये जिनके बारे में भी मैं पूछ रहा हूं, अरुण गोयल। ये तीन मेंबर जो है हमेशा से नहीं थी, ये 1993 से ये थ्री मेंबर बनाई गई। उस समय टीएन सेशन थे सीईसी और उनके एक तरह से उनको कंट्रोल करने के लिए सरकार ने तीन मेंबर बनाई थी। तब से ये जो है थ्री मेंबर बॉडी है। इसमें एक और मजेदार बात है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाने के लिए तो इंपीचमेंट का प्रोसेस है कॉन्स्टिट्यूशन में, जैसे कि जजेस के लिए होता है, लेकिन जो इलेक्शन कमिश्नर हैं उनको हटाने के लिए कोई इंपीचमेंट नहीं है। उनको सीधा जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के एडवाइस पे ऑफ कोर्स एक इंक्वायरी के बाद प्रेसिडेंट हटा सकते हैं। ये एक तरह का लैकुना भी माना जाता है उनके इंडिपेंडेंस को लेकर के। अब अभी पूरी बहस इस पे हो गई कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठी हुई है पांच जजेस की, जो बहुत सारे याचिका को सुन रही है कि इलेक्शन कमीशन की जो अपॉइंटमेंट होती है इंडिया में वो सही नहीं हो रही है, उसमें गवर्नमेंट जो है आ, सही ढंग से नहीं कर रही है कॉन्स्टिट्यूशनली जैसा करना चाहिए।
अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो आर्टिकल 324(2 के तहत इसको देख रही है, जहां आप पढ़ सकते हैं, इसको पूरा पढ़ लीजिएगा। ये लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमिश्नर की जो अपॉइंटमेंट होगी वो होगी पार्लियामेंट उस जैसा लॉ बनाएगा, subject to the provisions of any law made in that behalf by parliament be made by the president. मतलब प्रेसिडेंट उस तरह से अपॉइंटमेंट करेगा इलेक्शन कमिश्नर का जैसा पार्लियामेंट लॉ बनाएगी। अब समस्या यह है कि 70 साल हो गए कॉन्स्टिट्यूशन को लागू हुए हुए, लेकिन पार्लियामेंट ने इस पे कोई लॉ नहीं बनाया कि कैसे इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट होगी। तो सुप्रीम कोर्ट का यह क्वेश्चन है कि क्यों नहीं लॉ बनाया, जब इतनी मतलब पूरी चुनाव की निष्पक्षता पे ही जब हमारे डेमोक्रेसी की आधार टिकी हुई है और उस पे प्रश्न चिन्ह लग रहे हैं, तो फिर क्यों पार्लियामेंट ने कानून नहीं बनाया? तो इस पर जो है बहस हो रही है। उसी बीच में यह हुआ कि जब ये बहस चल ही रही थी कि ईसी के अपॉइंटमेंट कैसे होनी चाहिए, उनका कितना टेन्योर होना चाहिए, उनकी इंडिपेंडेंस को कैसे बरकरार रखा जाए, तब तक में आनन फानन सरकार ने 24 घंटे के ही अंदर जो है प्रक्रिया पूरी करके अरुण गोयल को इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त कर दिया। इस पे सुप्रीम कोर्ट ने काफी तल्ख टिप्पणियां की उसी बहस के दौरान जो चल रही है अभी, इसलिए ये पूरा विवाद जो है खुल के पब्लिक डोमेन में आ गया। ये क्वेश्चन जो है उससे रिलेटेड है जहां की इंडिया ने जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंटशिप संभाला और संभालते ही जो सबसे पहली बैठक हुई इसको ब्रीफिंग बैठक बोलते हैं, जिसमें बताया गया कि कैसे कैसे क्या होगा सभी डेलीगेट्स को। वो बैठक किस शहर में इंडिया की हुई मैं ये पूछ रहा हूं, और ये हुई अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। वहां पे भी जो है स्वराज द्वीप करके एक आइलैंड है, वहां पे जो है ये बैठक हुई। इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। So dear students, thanks for watching. यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। फिर से एक बार याद दिला रहा हूं कि ये जो एग्जाम गाइड्स जो हैं Competitive Exam के लिए बेस्ट रिसोर्सेज लीस्ट प्राइस पे अमेजन पे अवेलेबल हैं। वेट मत कीजिए एग्जामिनेशन के करीब आने का, अभी से तैयारी कीजिए। आप रिलैक्स वे में तैयारी करेंगे तो ज़्यादा जो है आपको आसानी होगी उसको कंप्रीहेंड करने में। इस तरीके से आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं भरसक कोशिश करता हूं। जुड़े रहिए, मिलेंगे फिर एक एपिसोड इस सीरीज का लेके अगले संडे। तब तक के लिए विदा।